Hello friends, welcome to my channel enjoy gardening. मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि अपने जेड प्लांट को जो कोई शेप में नहीं है उसकी आप चुटकियों में बहुत ही खूबसूरत round shape topiary कैसे बना सकते हैं, कौन सी खाद देनी है, तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए बिना देर किए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल पर क्लिक कीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियोस के सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएंगे। सबसे पहले तो आपको ध्यान रखना है कि आपको कौन सा jade plant लेना है। ये देखिए, ये थोड़े बड़े पत्ते वाला jade plant होता है, इसकी topiary उतनी खूबसूरत नहीं बनती जितनी बारीक पत्ते वाले की बनती है। ये देखिए फ्रेंड्स, दोनों jade plant में कितना फ़र्क है। ये वाला jade plant काफ़ी घना और बुशी हो जाता है और इसके पत्ते बहुत छोटे और बारीक बारीक होते हैं, तो आपकी topiary बहुत ही सुंदर लगेगी। तो मेरा जो jade plant है इसका अभी कोई शेप नहीं है, मैं इसका बोनसाई बनाने वाली हूँ। तो मैं इसकी कटिंग्स काटूंगी, लंबी लंबी कटिंग लूँगी, लेकिन ऐसे कटिंग्स लूँगी कि मेरा ये पौधा बेकार ना जाए और इसका भी मैं बोनसाई बना सकूँ। तो आपके घर में भी कोई jade plant इस तरह से बेशेप हो रहा है जिसका कोई शेप नहीं है, उसकी बड़ी बड़ी लंबी लंबी थोड़ी सी कटिंग्स ले लीजिए। देखिए मैंने इस तरह से लंबी कटिंग्स ली हैं और लंबी कटिंग ली है उसका रीज़न क्या है मैं आपको आगे बताती हूँ वीडियो में। अगर कुछ कटिंग्स इस तरह से जुड़ी हुई भी हैं तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ज़्यादा अच्छी रहेंगी। अब देखिए ये पॉट ले रही हूँ मैं, तो मिट्टी का पॉट ले रही हूँ। आप चाहें तो इसके लिए सेरेमिक का, प्लास्टिक का पॉट ले सकते हैं। मैंने ये शैलो पॉट लिया है, इसमें होल नहीं था तो मैंने ये इसमें छेद बना लिया है। तो आपको ध्यान रखना है छेद वाला ही पॉट लेना है। Round shape जेड topiary बनाने के लिए आप थोड़ा लंबा गहरा पॉट भी ले सकते हैं, लगभग आठ इंच गहरा भी ले सकते हैं। तो मुझे तो ये बहुत सुंदर लग रहा था तो ये शैलो ट्रे मैंने ले ली है। अब हमें चाहिए round shape topiary बनाने के लिए ये एक मटकी, बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं चाहिए, छोटी सी मटकी चाहिए। इसे हम ऐसे रखेंगे। इस मटकी से ही हम जेड की राउंड topiary या Ball shape topiary बना सकेंगे। आप कोशिश कीजिए इसमें भी थोड़े से होल्स कर लीजिए ताकि वेंटिलेशन बहुत अच्छा रहेगा jade plant के अंदर भी और हवा आती जाती रहेगी। तो मैंने ये होल्स घर में ही बना लिए हैं और ये कैसे बनाए हैं बहुत आसान तरीका है। मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था, मैंने ये मिट्टी के पॉट से एक बहुत ही सुंदर फाउंटेन बनाया था, तो उसमें मैंने ये बताया था कि होल्स कैसे करने हैं। अब इस होल को कवर करने के लिए आप इसके ऊपर कोई दीपक का टुकड़ा या छोटा पत्थर का टुकड़ा इस तरह से रखें कि छेद पूरा ढकना नहीं चाहिए। मैं उस इसके ऊपर एक लकड़ी का छोटा सा टुकड़ा रख रही हूँ। देखिए जगह बहुत सारी बच रही है ताकि पानी अच्छे से ड्रेन हो पाए, वरना हमारी topiary खराब हो जाएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, सॉइल मिक्सचर कैसा होना चाहिए। ऐसा होना चाहिए कि पानी बहुत अच्छे से ड्रेन हो जाए। मैंने इसमें 25% गार्डन सॉइल, 25% Coco peat ली है, 25% मैंने इसमें रिवर सैंड या बालू या बजरी आप जो भी बोलते हैं कंस्ट्रक्शन साइट पे मिलती है वो मैंने मिलाई है, और 25% मैंने इसमें मिलाया Vermi compost. थोड़े से आपको इसमें वाइट वाइट दाने दिख रहे हैं, ये मैंने Perlite मिलाया है। इससे ये मिट्टी जो है थोड़ी सी सॉफ्ट रहेगी और मॉइस्चर को होल्ड करके रखेगी, क्योंकि हम ये topiary कटिंग से बनाएंगे ना तो सॉइल मिक्सचर थोड़ा सॉफ्ट होना चाहिए ताकि कटिंग ईजिली ग्रो हो सके। इसीलिए इसमें मैंने Coco peat मिलाई है, क्योंकि Coco peat में कटिंग ईजिली ग्रो हो जाती है। अब इस मिट्टी की सरफेस को हम अच्छे से दबा देंगे और एकदम फ्लैट कर लेंगे ताकि हमारी topiary बिल्कुल भी हिलेगी नहीं।
और ये स्टेबल रहनी चाहिए। बीच में से थोड़ी सी सरफेस को हाइट दे दीजिए ताकि हम जो इसके ऊपर मटकी रखेंगे वो ऊंची रहनी चाहिए, जो दिखेगी तो सुंदर लगेगी। देखिए अच्छे से दबा दिया है मैंने बिल्कुल। अब इसके ऊपर मैं रखूंगी ये मटकी जिसमें मैंने होल्स किए हैं हवा के आने जाने के लिए। कितना सुंदर लग रहा है ना ये सेटअप। मैं ये topiary इसीलिए मिट्टी के पॉट में बना रही हूँ क्योंकि ये देखने में बहुत ही सुंदर लगेगी। ग्रीन के साथ मिट्टी के बर्तन का कॉम्बिनेशन बहुत ही अच्छा जाता है। अब इसमें थोड़ा सा हम स्प्रे कर देंगे पानी का, क्योंकि ये मिट्टी के पॉट हैं तो थोड़े से गीले हो जाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कटिंग्स के लिए। अब इस कटिंग को इस तरह से लगाना है कि ये फ्रंट वाला हिस्सा सामने रहना चाहिए और स्टेम वाला हिस्सा पीछे जाना चाहिए। अब कटिंग्स की हाइट मैंने कितनी ली है ये मैं आपको दिखा देती हूँ। ये मटकी कवर हो जानी चाहिए, ऊपर तक ना हो तो कम से कम थ्री फोर्थ तो कवर हो ही जानी चाहिए। बाकी फिर ये कटिंग और लंबी हो जाएंगी तो पूरी कवर हो जाएगी। मिट्टी में पहले होल कर लीजिए पेंसिल पेन किसी भी चीज़ से, फिर आप कटिंग लगाइए। नीचे के थोड़े से पत्ते हटा दीजिए ताकि मिट्टी में जाके गलेंगे नहीं और कटिंग हमारी ख़राब नहीं होगी। मैं आपको सारे टिप्स बताऊंगी ताकि आपकी topiary जो आप इतनी मेहनत से बनाने वाले हैं वो आगे जाके बिल्कुल भी ख़राब ना हो। तो बस इस तरह से होल बना के कटिंग इसमें लगा लीजिए। होल इसलिए बनाना ज़रूरी होता है, अगर आप ज़बरदस्ती कटिंग को मिट्टी में इंसर्ट करेंगे तो इसके नीचे के टिश्यूज़ डैमेज हो जाते हैं और कटिंग ख़राब हो जाती है। तो इसी तरह से थोड़ी लंबी लंबी या इसमें जो बीच बीच में जो ब्रांचेज आ रही हैं वो उसमें हैं तो उन्हें भी मत हटाइए और बिल्कुल ऐसे कैसे इसको लगा दीजिए ताकि मटकी ज़्यादा अच्छी सी दिखेगी और पूरी तरह से कवर हो जाएगी साइड की ब्रांचों से। नीचे की ज़रूर हटानी है आपको छोटी छोटी पत्तियाँ। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना, मटकी इससे जल्दी ढकेगी आपकी। अब जो हमारे सब्सक्राइबर हैं Gardening में बिल्कुल नए हैं, उनको नहीं पता कि topiary क्या चीज़ होती है, तो एक बार उनको बता भी दूँ काम करते करते। topiary होती है jade plant को कोई शेप देना, चाहे आप उसको round shape दें या कोई और मोर का शेप दे दीजिए या किसी भी तरह का आपको शेप देना है, उसे topiary बोला जाता है, या जेड के बोनसाई बनाना भी बोलते हैं इनको। तो ये जो बोनसाई मैं बना रही हूँ topiary है, ये बहुत जल्दी बन जाती है चुटकियों में। वैसे तो topiary बनाने में सालों साल लग जाते हैं, पर इस वाली topiary को आप फटाफट से बना सकते हैं। मात्र 25 से 30 दिन लगते हैं जो ये पूरी अच्छे से ग्रो हो जाती है। तो आपको जानकारी देते देते मैंने ये सारी कटिंग्स लगा ली हैं। मटकी के चारों तरफ देखिए इस तरह से कटिंग्स लगा लीजिए। अब आपको क्या करना है, इन कटिंग्स को बांधना है। उसके लिए आप ये इस तरह से सिलाई मशीन वाला जो धागा होता है वो ले सकते हैं। मैं ये ग्रीन कलर का ले रही हूँ ताकि ये जो है धागा दिखेगा नहीं, आप कोई सा भी कलर का ले सकते हैं। अब ये सारी कटिंग्स को इस तरह से इकट्ठा कीजिए और नीचे से इसमें ये धागा बांधना शुरू कर दीजिए। jade plant की topiary या jade plant के बोनसाई बहुत ज़्यादा फेमस है। इसके ये प्लांट ही ऐसा है कि बहुत सुंदर लगता है और सबसे अच्छी बात कि छोटी सी छोटी कटिंग भी इसकी ग्रो हो जाती है। ज़रा सी भी कटिंग आपकी निकल रही है एक्स्ट्रा, उसको बिल्कुल मत फेंकिए और उसे कहीं ना कहीं लगा दीजिए। जब वो बड़ी हो जाए तो इस तरह से आप उनके topiary बना सकते हैं। देखिए बस चारों तरफ से आपको इसको अच्छे से मटकी को कवर करना है और धागे को लपेटते जाना है ताकि बाहर की तरफ कोई भी ब्रांच निकली भी नहीं रहे। थोड़ा सा हम इस पे पानी का स्प्रे कर देते हैं क्योंकि मैं ये मिट्टी के पॉट के ऊपर बना रही हूँ तो जल्दी जल्दी मॉइस्चर एब्जॉर्ब हो जाता है और कटिंग्स को शॉक भी नहीं लगना चाहिए, थोड़ी सी नमी बनी रहनी चाहिए। अब आपको जो बीच बीच में जगह दिख रही है, ये मटकी हमारी दिखाई दे रही है, वो चिंता की कोई बात नहीं है। जब ये कटिंग्स ग्रो होंगी आगे तब ये मटकी पूरी तरह से ढक जाएगी, लगभग महीने भर का टाइम लगता है और ये मटकी आपकी पूरी कवर हो जाएगी। मैं आपको बताऊंगी इसको रखना कहाँ है। पहले मैं आपको बता रही हूँ कि बीच-बीच में आपको जगह खाली दिख रही है ना, तो जो छोटी कटिंग्स हैं फालतू जा रही हैं, आप उनको यहाँ पे लगा सकते हैं ताकि थोड़ी सी जो जगह दिख रही है ना मटकी में, ये और ढक जाएगी। बाकी तो ये ग्रो होगा तो पूरी कवर हो जाएगी। अब ये जो अलग से कटिंग लगाई है मैंने, इनको भी मैं बांध दूंगी। अब इस topiary को जो हमने बनाई है इसे कहाँ रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, जहाँ छन छन के धूप आती हो, फिल्टर्ड सनलाइट मिले या पार्शियल सनलाइट मिले, ऐसी जगह रखना है, डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है क्योंकि ये topiary हमने कटिंग से बनाई है तो इनको शॉक लग सकता है बहुत तेज दर सनलाइट में रखेंगे तो। कहीं ऐसे मत रख दीजिए जहाँ केवल उजाला ही मिलता रहे, इसको सनलाइट थोड़ी सी जरूर मिलनी चाहिए और हवा मिलती रहनी चाहिए। तीस दिन के बाद का रिजल्ट आपको दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी topiary लगभग कवर हो चुकी है, काफ़ी हद तक मटकी ढक चुकी है। अभी और भी हम थोड़े दिन इसको वेट करेंगे तो पूरी ढक जाएगी। देखिए कितनी सुंदर लग रही है। topiary बनाने में कितने साल लगते हैं, लेकिन ये round shape topiary कितनी जल्दी बना ली हमने। अब ये जो थोड़ा थोड़ा ऊपर से ग्रो होने लगा है तो इस topiary के शेप को मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है। तो जो एक्स्ट्रा निकल के आएंगी ब्रांचेस उन्हें आप काटते रहिए। इससे क्या होगा कि नीचे से इसमें और नई ब्रांचेस आएंगी और topiary आपकी और घनी हो जाएगी। topiary बनाना ही इंपॉर्टेंट नहीं है, उसके शेप को हमेशा मेंटेन करना बहुत ज़रूरी होता है ताकि ये ऐसे ही सुंदर लगती रहे। पानी इसको आपको ऐसे देना है ऊपर से ताकि मटकी भी गीली हो जाए और मिट्टी भी डिस्टर्ब ना हो, कटिंग्स डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए। मिट्टी आपको जब नीचे से थोड़ी सूखी लगे तभी आप इसमें पानी दीजिए, वरना ये कटिंग्स गल जाएंगी, क्योंकि jade plant की पत्तियां वैसे ही थोड़ी सी थिक होती हैं। अब क्या करना है आपको इसके रख रखाव के लिए, एक चम्मच N P K nineteen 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 एक लीटर पानी में डिजोल्व करके महीने में एक बार ऐसे स्प्रे कर दीजिए ताकि इसकी ग्रीनरी इसी तरह से बनी रहेगी और आपकी topiary ऐसे ही सुंदर दिखती रहेगी और हमारे jade plant को न्यूट्रिशन भी मिलता रहेगा। लेकिन ये काम एक महीने के बाद करना है। तो अब आप चुटकियों में इस तरह से jade plant की topiary बना सकते हैं, आपको बिल्कुल भी सालों साल इंतजार नहीं करना पड़ेगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। फिर मिलूंगी आपसे इसी तरह का अच्छा सा कंटेंट लाऊंगी। Bye bye.